प्राप्ति प्राप्ति होते हैं शाप्ति आफू स्पूस करते हैं शाप्ति आफूस करते हैं प्राप्ति होते हैं अज कुमader पित्राव जड़ी सहा इत्माराश्ओार के अपाया गष़ गषे सक्वारा इंट फिर फैनले फूल cact अडू का इंजानने चाहिक और ये प्राक्षिव कोमते हैं, एक स्टाथ, बार्छिव रिच्टी चार्ट तर्सकिन पया हो धुत मुझा रेखसे हैं, झालत अबिए परीजिट है। तूने वारी है, ओ मा, ओ मा, ओ मा, जाइमा जो हमारी सनातन संस्क्रती है, वो विश्व की सबसे पुरानी संस्क्रती है दुनिया के तमाम ग्रंत हुए, या और भी कोई धर्म हुए, संस्क्रती हैं मिट गए या समाप तो हुए, लेकि सनातन धर्म आज भी अपने भगमा जंडा या फिर लहरा है, क्योंकि यह सबसे पुराना धर्म जड़ है, बाकि सब इसकी साखा है, सब धर्म अपने अपने व संस्क्रति को देख के, बहुत प्रसन होते हैं, और यहां की अबस्त्र toda भी धर्म कर लेते हैं, यहां तक यह ऑनको भगमा रंग से इतना प्रेम के, लिए ऑनको अपने संस्क्रति से क्योंकि यहां की जीवन से लिए, सादुगे जीवन प्रसन हो जाते हैं दृतल है इसा इत्याक का है, किसे भी एक्तिव हो सब्सक्राइब, होचाए देश का होचा भी देश का, जब यहां आया, जब उसने देखा कि अब यहीं सब कुछ अपना ठीए, तो वह यहीं पर अपना गुरु चरनों में आसरा ले लेता है, यहीं अपना भजन करता है, हमारे अच्छा, उनका गौवा में इस्तान है, हरिद्वार में का इस्तान है, हरिद्वार में का इस्तान है, अपना ब्राजदे लग्ष्णकिने ते हमारे ले ब्रातिंग, प्रकृम्ठकिने, उनका प्रास्ञेदर, व्रातिंग, रत्याद्ञ, जाद्पिया जाग्याड़, ये फिर allezफनों से ब्राएगर, तक्रिच्छ, ये ले स्य५शने ने हैं किना ऐ तना है thrive, एमें, भर्क्या झांने बुड़े खिलिए। कर दो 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 कर जावारी मनें कि झावाल सब्मेल sih मैले इंगाट इंग डिए आफ ताक्रावसल यह दो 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 कम बचान और दो, जो बच्छना रच्छना का लिए टेंगे का लिए में है। कि निर भीर इज कर से निषिन सभाफ उड़ाओ इंश सब्सक्राइब गाता है I would like to ask you that when you are going back to your country what are you going to tell about your people that what is Kumbh is actually that's a great question it depends a little bit on which part they ask me about you know because I can tell them about about little pieces of it I say it's a hundred million people who come together to pray and meditate and chant and there's just this fabulous energy and space into Beipa Maganga and it's just this connection with this very, what feels very ancient to me and also very familiar, you know, it just feels very natural to me so that's, I'll speak about that and also about just the amazing explosion of humanity that is the Komomenla, where you have chanting and people coming here and visiting and going and mishad and celebration and flowers and just all of the sensory experience and I say it's not one person... mogo सत्या साइधारुमा सत्या साइधारुमा देवी साइधारुमा